ऑल राइट दोस्तों, तो मेरे पास है यहाँ पे iPhone 12 128 GB वाला, जो अभी हम लोगों ने सेकेंड हैंड शॉप से खरीदा है। 25000 के अराउंड में मिल गया है। और आप लोग को पता ही होगा कि जितने भी ऑनलाइन साइट्स है सब पे आप लोग को अभी अवेलेबल देखने को मिलेगा जो सेकेंड हैंड बेचते हैं।
दोस्तों अभी हम लोग iPhone 12 के पूरा फीचर्स पे बात करेंगे और क्या इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए इस वीडियो में पूरा बताने वाले हैं। लेकिन हाँ, उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब फटाफट कीजिए, क्योंकि वन के का फैमिली कंप्लीट होने वाला और कंप्लीट कराइए आप लोग जल्दी से क्लिक कीजिए सब्सक्राइब बटन को। और हाँ, वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। क्या इसको 2024 के अंदर आप लोग को परचेस करना चाहिए, तो आज के इसी वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं। और हाँ, ये वाला जो है ये हमको 8 से 9 महीने का यूज़ में मिल गया है और काफ़ी अच्छा कंडीशन में है। ये ऑफलाइन में भी आप लोग को मिल जाता है और ऑनलाइन में भी आप लोग ट्राई करेंगे तो वही पच्चीस हज़ार सत्ताईस हज़ार के आसपास आप लोग को iPhone 12 मिल जाएगा। और ये है मेरे पास iPhone 12, वो भी वेल कंडीशन में। अगर आप लोग देखेंगे कहीं भी एक स्क्रैच नहीं है, कहीं भी एक डेंट नहीं है। तो चलिए अभी हम लोग इसको चेकआउट करते हैं कि क्या इसको 2024 के अंदर आप लोग को परचेस करना चाहिए या इसको स्किप कर देना चाहिए, क्योंकि ये वाला जो है वो 5G model में आता है। तो चलिए चेकआउट करते हैं। बस इसमें एक ही प्रॉब्लम है कि इसका जो स्पीकर है वो थोड़ा सा फटा टाइप लगता है, बट वैसे ठीक ठाक है। इसका अभी वारंटी में है तो हम लोग सर्विस करा लेंगे। तो सबसे ज़्यादा देखने में क्या मज़ा आता है, तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो सबसे ज़्यादा देखने में ये वाला मज़ा आता है। Hello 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 mic check, hello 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 hello. दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग डिस्प्ले से देखेंगे तो डिस्प्ले जो है वो आता है OLED display. और यहाँ पे बात करें तो ये 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले है और घबराने वाली बात नहीं है, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि अभी जो iPhone 13, 14, 15 और 16 इन तीनों चारों में जो भी आप लोग को रिफ्रेश रेट मिलता है वो भी 60 हर्ट्ज का ही है। तो यहाँ पे बोल सकते हैं कि इसमें जो मतलब रिफ्रेश रेट है वो आपके लायक बन सकता है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मतलब आपको लगेगा कि 60 हर्ट्ज पे ही है और अनदर एप्पल के दूसरे मॉडल्स वो थोड़ा ऊपर हर्ट्ज पे चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोग को इसके अंदर भी 60 हर्ट्ज का डिस्प्ले मिलने वाला है। बाकी तो पता ही है कि 6.1 इंचेस का डिस्प्ले है और काफ़ी अच्छा खासा ये स्मॉलर डिस्प्ले है और अच्छा लगता है देखने में। अगर आप लोग, हाँ, इसमें एक चीज़ तो थोड़ा सा आप लोग को यहाँ पे कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। ये जो यहाँ पे दोनों साइड आप लोग देख रहे हैं, बीच का जो ये वाला जो है बॉर्डर, ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा आप लोग को देखने को मिलेगा। वैसे अगर आप लोग 13, 14 और 15 देखे होंगे तो 15 के अंदर में तो वो आप लोग को डायनेमिक आइलैंड आ गया था, बट जो 13, 14 है उसके अंदर ये वाला जो ऊपर वाला है ये थोड़ा छोटा सा था। लेकिन यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो इसके अंदर थोड़ा बड़ा देखने को मिल जाता है, ये ऊपर से कटआउट जो है, और यही सबसे ज़्यादा यहाँ पे बेकार वाली बात बन जाता है इसके अंदर। बाकी और कुछ इसके अंदर ज़्यादा दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग एक साइड में देखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको वाईफाई और नेटवर्क दिखाई देगा और एक साइड में आप लोग को टाइम दिखाई देगा। बाकी आप लोग का नोटिफिकेशन कुछ उतना खास यहाँ पे नजर नहीं आएगा, बट अगर आप लोग ऊपर से करेंगे तो नोटिफिकेशन आया हुआ है। तो इस हिसाब से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका जो ऊपर वाला पैनल है वो थोड़ा ज़्यादा ही बड़ा है, जिस कारण से ना नोटिफिकेशन पता चलता है और ना कि इसमें एक्स्ट्रा चीज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। बस एक वाईफाई अगर कनेक्ट किए हुए हैं तो नेटवर्क दिखाएगा, बैटरी दिखाएगा और यहाँ पे टाइम दिखाएगा, जो हम लोग को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
दोस्तों सबसे बड़ी बात, अगर इसके अंदर हम लोग प्रोसेसर की बात करें तो जो प्रोसेसर है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अगर आप लोग इसके अंदर देखेंगे तो A14 Bionic chip मिल जाता है और A14 Bionic chip काफ़ी ज़्यादा एक अच्छा खासा स्टेबल प्रोसेसर बोल सकते हैं। आज भी लगभग आप लोग मान सकते हैं ये 4 साल पुराना डिवाइस है और काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है और कहीं भी लैग देखने को नहीं मिलता है। आप लोग को बता दें यहाँ पे अपडेट आया है iPhone की तरफ से, 18.0.1 वाला अपडेट आया है जो हम लोगों ने यहाँ पे अपडेट करके रखा हुआ है, अगर आप लोग को दिखा दें। और ये चीज़ तो जनरल अच्छा खासा है, अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो अपडेट जो है iPhone के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट आता है। और यहाँ पे अगर आप लोग को दिख रहा होगा तो 18.0.1 पे हम लोगों ने अपडेट करके रखा है और ये जो अपडेट है आप लोग बोल सकते हैं काफ़ी अच्छा है। और स्मूदर बनाने के लिए बीच में ग्रीन लाइन इशू भी बहुत सारा आ रहा था आईफोन्स के अंदर, तो वही ग्रीन लाइन इशू को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे इस आ, मतलब अपडेट को दिया गया है और काफ़ी अच्छा। लेकिन एक चीज़ ऐसा डिस्प्ले में हमको फील आ रहा है ना कि अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे, अगर हम लोग बंद करते हैं तो ये देखिए यहाँ पे हल्का सा आप लोग को लगेगा कि ये जो डिस्प्ले है ना वो झीटर कर रहा है। अगर आप लोग को यहाँ पे लगेगा तो थोड़ा सा तो झीटर करता है, यहाँ पे हल्का सा झीटर कर रहा है। पता नहीं क्या ये सॉफ्टवेयर का कोई दिक्कत है या स्क्रीन में कोई प्रॉब्लम है, बट यहाँ पे हल्का सा लगता है कि कुछ तो कुछ यहाँ पे झीटर टाइप्स कर रहा है, जिससे मतलब ऐसा लगे कि ये स्क्रीन थोड़ा सा डैमेज है नीचे की साइड से, बट वैसा अगर रियल यूज में देखा जाए तो वैसा कुछ भी नहीं है स्क्रीन के ऊपर। बाकी जो प्रोसेसर है वो काफ़ी अच्छा है, स्टेबल है। आज भी आप लोग अच्छे खासा गेमिंग कर सकते हैं। आज भी अगर आप लोग को वीडियोस को रिकॉर्ड करना है तो इसको आप लोग चूज कर सकते हैं, क्योंकि प्रोसेसर जितना ज़्यादा अच्छा रहेगा उतना ज़्यादा आपको जो है फोटो और इमेज स्टेबलाइजेशन आप लोग को ज़्यादा देखने को मिलेगा। और ये स्टेबल प्रोसेसर है तो नो डाउट्स की प्रोसेसर में यहाँ पे कोई दिक्कत देखने को मिलने वाला है। दोस्तों वैसे अगर हम लोग बात करें एप्पल तो अपने रैम को नहीं बताता है कि रैम हमारे फ़ोन के अंदर कितना है, बट आप लोग बहुत जगह देखे भी होंगे और कंपेरिजन में भी आप लोग देखे होंगे कि इसके अंदर आप लोग को चार जी बी का रैम मिल जाता है। और चार जी बी इसको हल्के में मत लीजिएगा, अगर आप लोग चार जी बी सुन के अगर इसको हल्के में ले रहे हैं तो बिल्कुल भी मत लीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग का एंड्रॉयड का बारह जी बी रैम होगा तो सिर्फ इसका ये चार जी बी ही रैम होगा। मतलब आप लोग समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा फास्टर रैम इसके अंदर देखने को मिल जाता है। और स्टेबलाइजेशन आप लोग को काफ़ी अच्छा है इसका। जितने भी ऐप्स हैं वो सब एप्पल के मैनेजमेंट में रहते हैं और जितने भी आप लोग अगर बैकग्राउंड्स में कोई भी ऐप अगर आप लोग ओपन कर लेते हैं, जितने भी ऐप चाहे उतने ऐप आप लोग अगर ओपन कर लेते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। सारे का सारा ऐप ओपन करने के बाद सब के सब बैकग्राउंड में लोडेड रहते हैं और ऐसा नहीं कि ये मतलब रिमूव हो जाते हैं, मतलब बैकग्राउंड में ये चलते रहते हैं और काफ़ी अच्छा स्टेबल के साथ वहाँ पे ये परफॉर्म करते हैं। मतलब ऐसा कुछ भी दिक्कत नहीं है कि प्रोसेसर में ऐसा कोई दिक्कत है और रैम में कि हाँ मैनेजमेंट आप लोग का अच्छा नहीं होता है। अभी भी हम लोग जितना चीज़ को ओपन किए वो सब वहीं से ओपन होंगे जहाँ से हम लोगों ने ओपन करके छोड़ा था। और अगर आप लोग को यहाँ पे दिखा दे तो ये देखिए यहाँ पे ये ओपन हो गया। और जनरली अगर हम लोग अभी फ्लिपकार्ट को ही देखें तो फ्लिपकार्ट भी आगे से ही ओपन हुआ, रीलोड बिल्कुल भी नहीं हुआ। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बैटरी की बात करें तो एप्पल कभी भी अपने बैटरी के बारे में नहीं बताता, बट यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो इसके अंदर जो बैटरी मिल जाता है वो three thousand one hundred एम एच का मिलता है। और ये जो बैटरी है आप लोग बोल सकते हैं छः से सात आठ घंटे तक का बैकअप देता है। दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पे वीडियो सैंपल्स की बात करें वो तो अभी आप लोग को दिखाते हैं, बट अगर एक प्रॉब्लम की बात करें तो अगर आप लोग सेकेंड हैंड मार्केट से लेते हैं या कहीं से भी परचेस करते हैं, जो भी सेकेंड हैंड इसको सेल करते हैं, तो वहाँ पे 20 से अगर पच्चीस हज़ार के रेंज में आप लोग को मिल रहा है तो ये फ़ोन आप लोग को काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस निकाल के देगा। नो डाउट्स कि इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, यहाँ पे अगर बात करें तो आप सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट लेते हैं तो स्टोरेज का आपको बहुत ज़्यादा कमी हो जाएगा, मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं काफ़ी ज़्यादा कमी हो सकता है स्टोरेज के लिए। तो टेलीफोटो लेंस कैमरा भी नहीं मिलता है इसमें, अल्ट्रा वाइड है और एक मेन कैमरा है, और ये दोनों कैमरा 12-12 मेगा पिक्सल्स के हैं। तो अभी हम लोग बाहर जाने वाले हैं और बाहर जाके पूरा का पूरा इसका वीडियो सैंपल्स, पूरा का पूरा फोटो सैंपल्स, या बैक कैमरा से हो या फ्रंट कैमरा से हो, दोनों तरीके से आप लोग को दिखाने वाले हैं। और यहाँ पे बात करें फ्रंट कैमरा की तो ये भी 12 मेगापिक्सल का ही है और ये आप लोग को 4K रिकॉर्ड कर देता है। नो डाउट्स की 4K रिकॉर्डिंग नहीं होता है, अभी 4K रिकॉर्डिंग आप लोग को दिखाने वाले हैं।
तो ये है 4K का 60 FPS क्वालिटी और ये एक्सप्लोजर जो है 0.7 हम लोगों ने किया है, क्योंकि लो लाइट में ये थोड़ा सा एक्सप्लोजर आप लोग को चेंज करने के लिए कहता है। और जिस तरीके से हम लोग स्टेबलाइजेशन की तरह चल रहे हैं इस तरीके से आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। मेरे पीछे बहुत सारा जंगल है और लाइटिंग जो है वो यहाँ पे बहुत कम आ रहा है। और अभी हम लोग इस साइड से दिखाएं तो कुछ इस टाइप का क्वालिटी आ जाएगा और इस साइड से दिखाएंगे तो कुछ इस टाइप का, क्योंकि यहाँ पे लाइटिंग का थोड़ा सा मतलब असर है। बाकी आप लोग देख सकते हैं इसका क्वालिटी कैसा है। अभी हम लोग फटाफट जाते हैं इसके मेन कैमरा से जो 12 मेगापिक्सल के, उससे आप लोग को वीडियोस को दिखाते हैं।
दोस्तों ये है 4K का 60 FPS क्वालिटी। अगर आप लोग को यहाँ से चेंज करें अपना पोजीशन और दिखाए तो क्वालिटी में चेंजिंग आ सकता है। और एक्सपोजर जो है वो 0.3 रखे हुए हैं और काफ़ी अच्छा यहाँ पे एक्सपोजर आप लोग को देखने को मिलेगा। अगर हम लोग इस साइड से आते हैं तो कुछ दूसरा कलर देखने को मिलेगा, इस साइड में आ जाएंगे तो कोई दूसरा कलर ही आप लोग को देखने को मिलेगा। यहाँ पे iPhone जो है ना वो अपने वीडियो सैंपल्स और फोटो सैंपल्स में थोड़ा पीला टाइप्स कर देता है। अगर आप लोग पीला कपड़ा पहनते हैं तो फिर आप लोग थोड़ा ज़्यादा ही पीला लगेंगे। बाकी आप लोग एंड्रॉयड में देखेंगे तो वो अपना कलर मेंटेन करता है, बट iPhone का ये पुराना आदत है कि वीडियो सैंपल्स को थोड़ा सा पीला ज़रूर कर देता है। वैसे अगर आप लोग यहाँ पे क्वालिटी देखेंगे तो कुछ इस टाइप का है, हम लोग पूरा घूम कर आप लोग को दिखा रहा है। और ये 4K का 60 FPS क्वालिटी है। अब चलिए फटाफट बहुत सारा फोटो सैंपल्स आप लोग के साथ शेयर करते हैं कि इसका फोटो सैंपल्स आज के डेट पे कैसा निकल के आता है। उससे पहले हम लोग यहाँ पे 0.5 पे आप लोग को जो अल्ट्रा वाइड का वीडियोस है वो भी आप लोग को दिखाने वाले हैं कि कैसा निकल के आता है। और ये जो है ये आप लोग को अल्ट्रा वाइड का क्वालिटी है। अगर हम लोग थोड़ा सा इधर आते हैं तो आप लोग देखिए अल्ट्रा वाइड कितना ज़्यादा देखने को मिलता है। अगर आप लोग थोड़ा इधर आ जाते हैं तो कलर चेंजिंग के साथ साथ यहाँ पे अल्ट्रा वाइड का फुटेज जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप लोग एरिया वाइज देखेंगे तो अभी हम यहाँ पे हैं और ये पूरा एरिया कैप्चर हो रहा होगा, तो इसके अंदर आप लोगों को काफ़ी अच्छा अल्ट्रा वाइड मिल जाता है। अल्ट्रा वाइड में नो डाउट्स की दिक्कत है, बट जो आपको मेन कैमरा से जो वीडियोस क्वालिटी मिलेगा उससे बहुत लो क्वालिटी आप लोग को देखने को मिलेगा। कितना भी आप लोग को फोर के सिक्सटी एफ पी एस है फिर भी, क्योंकि ये अपने एरियाज को वाइड करता है तो थोड़ा सा आप लोग का जो इमेज है, जो वीडियोज़ है वो थोड़ा सा कंप्रेस हो जाता है। उस हिसाब से आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके का क्वालिटी निकाला है। चलिए बहुत सारे फोटो सैम्पल्स आप लोग को दिखाते हैं।
दोस्तों अगर आप लोग अपडेट के लिए सोच रहे हैं तो अपडेट के लिए सोचना नहीं है, क्योंकि इसके अंदर जो अपडेट है, अगर आप लोग को जो अपडेट मिलेगा आप लोग को लेटेस्ट मॉडल पे, वही अपडेट आप लोग को अपॉन इसके अंदर में मिल जाएगा। डिसकंटिन्यू ये मॉडल कर दिया है, बट आज भी आप लोग को अपडेट मिलेगा, वारंटी मिलेगा। अगर आप लोग का वारंटी में है तो वारंटी भी क्लेम किया जाएगा। यहाँ पे ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि अगर आप लोग लेते हैं तो वारंटी क्लेम नहीं किया जाएगा, लेकिन हाँ आप लोग कोशिश कीजिए कि वारंटी के अंदर परचेस करने का, क्योंकि अगर आप लोग आप लोग वारंटी से बाहर परचेस करते हैं तो जितने भी साइट्स है वो छः महीने या आप लोग बोल सकते हैं आठ महीने का आप लोग को वारंटी देते हैं तो वो वो लोग समझते हैं। बट अगर आप लोग को जो जनरल वारंटी है अगर आप एप्पल से मिल जाता है तो वो काफ़ी अच्छा हो जाता है आप लोग को, अगर आज के डेट पे ये फ़ोन अगर आप लोग परचेस करना चाहते हैं तो। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इसके वाटर प्रूफिंग की तो IP68 rating के साथ आता है। लेकिन हाँ यहाँ पे एक चीज़ है कि अगर आप लोग इसको वाटर से ख़राब हो जाता है, अगर आप लोग सर्विस सेंटर लेके जाते हैं तो वाटर का कोई क्लेम आप लोग को एप्पल नहीं देता है, बट आज भी IP68 rating मिल जाता है। दोस्तों अगर हम लोग इसके वेट की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 176 ग्राम का वेट है। अगर आप लोग बोले तो ये 200 ग्राम से भी कम का फोन है और काफी हल्का है और काफी लाइट वेट आप लोग बोल सकते हैं और काफी अच्छा प्रीमियम देखने में भी लग जाता है। दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे आप लोग को साउंड क्वालिटी टेस्ट कराएंगे, क्योंकि इसका जो स्पीकर है वो फटा टाइप से आवाज दे रहा है। वैसे आप लोग यहाँ पे चेक कर लीजिए कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। अब आते हैं दोस्तों यहाँ पे फाइनल कंक्लूजन पे, क्या ये फ़ोन आप लोग को 2024 के अंदर लेना चाहिए? वैसे भी आप लोग को जितना भी फोटो क्वालिटी था और वीडियोस क्वालिटी था दिखाया और काफ़ी अच्छा वीडियोस क्वालिटी वहाँ पे निकला है, फोटो क्वालिटी भी निकल के आया है। लेकिन अगर हम लोग बात करें कि अभी 24 के अंदर ये लेना चाहिए, हाँ अगर आप लोग का बजट 20 से पच्चीस हजार रुपए का है और आप लोग एक अच्छा खासा iphone खोज रहे हैं जो आप लोग को एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस निकाल दे और वीडियोस क्वालिटी के लिए अगर आप लोग खोज रहे हैं तो नो डाउट्स कि ये कहीं से दिक्कत देगा, आप लोग इसको परचेस कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है। ऐसा भी नहीं कि हाँ मतलब आज के डेट पे ये स्लो हो गया होगा, मतलब इसके अंदर कोई प्रॉब्लम आ गया होगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो देखिए अगर आप लोग को ये iphone अगर ऑफलाइन मार्केट में मिल जाता है 20 से पच्चीस हज़ार रुपये के रेंज में, तो ये काफ़ी अच्छा खासा डील आपके लिए बच जाएगा। और कोशिश कीजिए कि ऑफलाइन से जाकर ही ले। ऑनलाइन में क्या होता है कि आपको बहुत सारे कंडीशन में फ़ोन बेचे जाते हैं और इसका प्राइसिंग जो है कंडीशन के हिसाब से ज़्यादा हो जाता है। तो अगर आप लोग ऑफलाइन ट्राई करेंगे तो वहाँ पे ये फ़ोन आप लोग को मिल जाएगा और काफ़ी अच्छा प्राइस में और काफ़ी अच्छा कंडीशन में मिल जाएगा। दोस्तों वैसे आप लोग चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए फटाफट, वन के सब्सक्राइबर फटाफट कंप्लीट होने वाला है, तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए इसी तरीके के मजेदार वीडियोस के लिए। और हाँ अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और जो लेने वाले हैं उनको जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। I hope कि आप लोग को ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा होगा।